हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम satyendra Pathak और हम लोग यहाँ चर्चा करने वाले हैं ATC के बारे में, यानी एयर ट्रैफिक कंट्रोलर और एयरपोर्ट ऑपरेशंस, इन दोनों एग्जाम्स की बात करेंगे जो कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा जारी किया गया था। सबसे पहले मैं बता दूं कि मेरा एक टेलीग्राम चैनल है जिसमें आप लोग जुड़े भी हुए हैं और आप ही लोगों के लिए खास करके मैं वीडियो बना भी रहा हूँ। वहाँ पर हमने आप लोग को डिस्क्लोज किया था कि जो एग्जाम की डेट होगी वो 25 मार्च को होगी। तो आप लोग की प्रतिक्रियाएं, that is feedback, बहुत अच्छे नहीं आए थे, तो जाहिर सी बात मैं आगे नहीं बढ़ पाया। हालांकि क्योंकि आज एग्जाम का डेट डिस्क्लोज हो चुका है, आप लोग के एडमिट कार्ड्स भी आ चुके हैं, तो मुझे ऐसा लगता है कि अब आप लोग को थोड़ा गाइड करना जरूरी हो जाएगा, क्योंकि 10 से 15 दिन बचे हुए हैं, 14 दिन बचे हुए हैं आपके एग्जाम में, और हमें नहीं लगता कि इतने कम समय में आप टेक्निकल पोर्शन को कवर कर सकते हैं। तो हम लोग डे बाय डे के हिसाब से एक स्ट्रेटजी बनाएंगे, एक प्रॉपर वे बनाएंगे, ताकि हम लोग अपना जो सिलेबस है वो एक टाइम में हम लोग कवर कर पाएँ और एटलीस्ट 50 मार्क्स हम लोग स्कोर कर पाएँ टेक्निकल सेक्शन में। और दूसरी बात बता दें कि इस बार का कट ऑफ जो होगा वो भी 90 प्लस जाने वाला है जनरल कैटेगरी के लिए। अब इस पर भी डाउट ना करने लगिएगा फेक है, रियल है, क्या है, कैसा है। मैं आपको बता दूं कि इसे हर टीचर्स के एक अपने सोर्सेज होते हैं, वैसे हमारे भी सोर्सेज हैं जिनके बारे में तो आपको नहीं बता सकता, लेकिन इतना तो आप हमारे ऊपर भरोसा कर सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे FCI manager का अगर आपने फॉर्म भरा होगा तो उसका एग्जाम डेट आपका होगा 15 मई के आसपास में। पूरी श्योरिटी नहीं है लेकिन मैं बता सकता हूं, आप बाद में देखेंगे भी, 15 मई को उसका भी एग्जाम होगा। दूसरी बात मैं बता दूं कि अगर एग्जाम पेपर को लेकर के आपको डाउट हो तो ध्यान रखें, अलग अलग चैनल्स, बहुत सारे दुनिया भर के चैनल्स हैं, आपको पता ही है। और ये चैनल्स जो हैं ये सारे के सारे कुछ ऐसे मटेरियल्स लेकर के आपके आसपास आते हैं जो कि एग्जाम से कोई लेना देना रखता ही नहीं। जैसे हम लोग बात कर रहे हैं AAI ATC, AAI ATC और AO के लिए, ठीक है। और इन दोनों एग्जाम्स को लेकर के हम बात कर रहे हैं, तो हम बात कर रहे थे कि कुछ चैनल्स ऐसे हैं, मैं नाम नहीं लूंगा वैसा उनका, कि वो बिगड़ पड़ते हैं बिल्कुल अगर उनके बारे में बात कर लिया जाए। फिलहाल आपको एग्जाम क्लियर करना है, बाकी चीज़ों से क्या मतलब है, लेकिन आप देखेंगे और पाएंगे कि 12th standard का सिलेबस देते हैं लोग। इवन नोटिफिकेशन में भी आपको सिलेबस मिलेगा 12th standard का, अभी नहीं, हर बार आपको मिलता है कि 12th standard जो होगी फिजिक्स आएगी, मैथमेटिक्स आएगी। पर आप ज़रा हमें बताइए कि रिलेटिविस्टिक मैकेनिक्स की अगर बात करें, कौन से 12th standard की किताब में आपको मिलेगा और उस लेवल का, जिस लेवल के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, तो मुझे उसका आइडिया है। दूसरी बात मैं अपने बारे में बता दूं आपको कि आप लोग में से ज़्यादातर लोग हमें जानते भी हैं कि मैं अलग अलग प्लेटफॉर्म पे पढ़ाता भी रहा हूं। अगर आप अनअकैडमी की बात करें, मैं वहां भी हूं। अगर आप बात करें किसी एग्जाम प्लेटफॉर्म की यूट्यूब पे, तो मैं कई सारे चैनल्स पे हूँ। हालांकि इस समय आपको बहुत मुश्किल से मैं टाइम निकाल करके आपके पास में आया हूँ और आगे भी थोड़ा समय निकालूंगा ताकि आपको प्रॉपर गाइड कर सकूँ। अगर आप लोग के फीडबैक अच्छे रहे, एक्चुअली क्या है ना, अगर आपका सपोर्ट नहीं मिलेगा तो मैं क्यों आपके लिए कोशिश करूँगा। तो सपोर्ट में आपसे कुछ नहीं चाहिए, एक अच्छा फीडबैक चाहिए। अगर आप फॉलो कर सकते हैं फॉलो करिए, अगर आपको लगता है कि फेक है, गड़बड़ है, तो एटलीस्ट आप लोग कोई ऐसे हार्टफुल मैसेज ना करें कि रिदम बिगड़ जाए, यानी आगे पढ़ाने का हमारा मन ना करे, आगे टीच करने का मन ना करे।
दूसरी बात मैं बता दूं कि यूपीएससी से संबंधित बहुत सारे एग्जाम्स के लिए मैंने लेक्चर्स डाले हुए हैं, अलग अलग प्लेटफॉर्म में मैंने पढ़ाया है और बड़े बड़े चैनल्स पे हैं, ठीक है। आप लोग जानते होंगे ज़्यादातर लोग, अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो एटलीस्ट मेरा नाम आप सर्च कर लीजिएगा यूट्यूब पे, आपको बहुत सारे प्लेटफॉर्म पे हमारे वीडियोज़ अवेलेबल मिल जाएंगे, ठीक है। तो एटलीस्ट आपको पता होना चाहिए कि 12th standard के बजाय आपको पढ़ना क्या है, कौन कौन सब्जेक्ट पढ़ने हैं, कैसे पढ़ने हैं। थोड़ा सा प्रॉपरली मैं आपको एक प्लान बताना चाह रहा था। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम टेक्निकल सेक्शन की बात करें और फिजिक्स की बात करें तो फिजिक्स में हमने आपको पहले से ही बता रखा है कि आपको क्या पढ़ना है। और अगर मैथमेटिक्स की बात करें तो इसमें आपको क्या पढ़ना है। देखिए फिजिक्स में आपको कवर लेके चलना है एसके श्रीवास्तवा, जिसके डेली मैं आपको कुछ कंटेंट देता भी रहता हूं, है ना। डेली एक एक यूनिट मैं आपको अपलोड कर रहा हूं। अगर नहीं आ रहा आपको कोई टेंशन मत लीजिए, बहुत ईजी है, बहुत हलवा है। मैं आपको बताऊंगा क्या आपको पढ़ना है और आपको ये भी बताऊंगा क्या नहीं पढ़ना है। तो सब कुछ नहीं पढ़ना उसमें कुछ क्वेश्चंस पे क्रॉस लगे हुए हैं, उनको भी मत पढ़िए जो हमने आपको नोट्स दिए हैं। जहां जहां आपको टिक लगता है, स्टार लगा हुआ लिखता हूं, उन सबको पढ़िए। आपको हमने प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के बहुत सारे पेपर्स दिए हुए हैं, है ना, जितने एग्जाम्स हुए हैं उसके, उन सबको पढ़िए। और मैथमेटिक्स की बात रही तो आपको बता दें कि गेट के प्रीवियस ईयर्स में कम से कम 3 साल के 3 इयर्स क्वेश्चन आप लगाइए। गेट इंजीनियरिंग गेट की मैं बात कर रहा हूं, और हर गेट के इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में 30 नंबर की मैथमेटिक्स आती है, आपको पता ही होगा, I hope 15 के आसपास में आती है। तो आप ध्यान रखेंगे कि <coughs> यहां से जो गेट में आपको क्वेश्चंस मिलते हैं वहां से आप क्या करेंगे, जितने भी क्वेश्चन आपको 3 साल के मिलेंगे उन सबको लगाएंगे। और सबसे बेहतरीन तरीका आपको क्या मिल जाएगा कि मेडजी आप लोग जानते होंगे, मेडजी एक बुक निकालता है गेट के लिए, और वो भी खाली खाली मैथमेटिक्स को टारगेट करता है, अलग से निकालता है और मैथ्स को ही टारगेट करता है। तो मेडजी की वो बुक लीजिए और मैथमेटिक्स में आप लोगों को कुछ चुनिंदा चैप्टर्स जिनके बारे में आपको क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन दिखें, मैं आपको पूरा गाइड करूंगा कि कौन कौन से आपको पढ़ने हैं, कौन कौन से आपको छोड़ने हैं। क्लियर हो गई बात? तो मैथमेटिक्स सबसे पहले तो आप इसमें स्टार्ट करिएगा मैट्रिक्स से, और मैट्रिसेस जो होते हैं बहुत आसान होते हैं और नंबर स्कोर करके फ्री के नंबर देके चले जाते हैं, ठीक है। न्यूटन रैप्सन मेथड देख लीजिएगा, ट्रेपोजाइडल मेथड देख लीजिएगा। कुछ चीज़ें हैं जो आपको थोड़े थोड़े ज़्यादा फोकस करने हैं और कुछ चीज़ों को आपको छोड़ देना है। जैसे कैलकुलस की बात करें, कैलकुलस में चुनिंदा सेक्शंस को ही छूना है, सबको नहीं छूना है, नहीं तो आप छूते रह जाओगे, फिर छू के निकल जाएगा एग्जाम भी, ठीक है। फिजिक्स की अगर बात करें, इसके श्रीवास्तवा की बात करें, इसमें कुछ टॉपिक्स हैं जो बहुत महत्वपूर्ण हैं, खास करके इलेक्ट्रिसिटी और इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, इन दोनों को आपको कायदे से कवर करना है। ऑप्टिक्स का सेक्शन खास करके न्यूटन रिंग्स के बारे में, डिफ्रैक्शन के बारे में, इंटीग्रेशन के, इंटरफेरेंस के बारे में, इनके बारे में आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है। रियलिस्टिक मैकेनिक्स की अगर बात करें, ठीक है, रिलेटिविटी थियरी किसने दिया था? आइंस्टीन ने दिया था ना, आपको पता है, और उस पर उनको नोबेल प्राइज भी नहीं मिला था। नोबेल प्राइज किसमें मिलता है? तो आपको पता है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, जो कि छोटा सा एक प्रयोग था। तो कुल मिला जुला के बात इतनी सी है कि फिजिक्स में आपको बस इन 4-5 टॉपिक्स पे ज़्यादा ध्यान रखने हैं, और बाकी कुछ ऐसे होते हैं जो कॉन्सेप्चुअल होते हैं, यानी इंटरमीडिएट बेस के ही क्वेश्चन हैं जो आपको ग्रेजुएशन में मिलते हैं, इंटर में मिलते हैं, तो आप उसको 12th standard से ही रिफर कर सकते हैं। जैसे साइंस के बेसिक क्वेश्चन, यानी यांत्रिकी आप देख लीजिए, मैकेनिक्स देख लीजिए।
तो मैकेनिक्स जो बेसिक मैकेनिक्स है यानी इंटरमीडिएट की मैकेनिक्स है, जैसे बल क्या होता है, फोर्स के बारे में, वर्क के बारे में, पावर के बारे में, काइनेटिक एनर्जी पे हर साल एक क्वेश्चन आया हुआ है काइनेटिक एनर्जी के बारे में। यानी आपसे पूछा जाएगा कि मोमेंटम में और काइनेटिक एनर्जी में क्या रिलेशन है, इसको आपको प्रूव करना होगा। किसी पार्टिकल का डिके वो दिखा रहे होंगे और उस डिके के आधार पे आपको बताना होगा कि इसका कैसे आपका कितना टाइम होगा, हाफ लाइफ साइकिल क्या होगी, कंप्लीट लाइफ साइकिल के बारे में बात करें, मतलब लाइफ साइकिल के बारे में बात करेंगे कुल मिला जुला के। तो मेरे दोस्तों बस इतनी सी आपसे गुजारिश है कि आप लोग क्या करें कि स्ट्रेटेजिक प्लानिंग करें कि आपको क्या कहां से पढ़ना है, किसको बिलीव करना है, किसको नहीं बिलीव करना है। अपने इंट्यूशन को ध्यान रखो। अगर आपको लगता है कि आप फॉलो करके आपका आगे आगे बढ़ सकते हो तो जाहिर सी बात आप हमें फॉलो करिए। अगर आपको लगता है कि आप नहीं फॉलो कर सकते हो, आपको प्रॉब्लम है, तो सीधी सी बात है आप फॉलो मत करिए, लीव कर दीजिए चैनल को, ग्रुप को छोड़ दीजिए। But at least heartful messages नहीं देने चाहिए आपको कभी भी, ठीक है। किसी भी चैनल की बात करें हम, दूसरे चैनल वाले भी बैठ के क्रिटिसाइज करने लग जाते हैं कि ये फेक है, ओरिजिनल है, ये सब भी अच्छी चीज़ें नहीं। समय बहुत कम है तो चुपचाप हम लोग अपनी पढ़ाई की तरफ बढ़ते हैं। तो कुल मिला जुला के ये रही बात आपकी टेक्निकल सेक्शन की, और मैं आपको गाइड करूंगा कि कैसे इसमें आप 50+ स्कोर करेंगे, ठीक है। अगर आपको लगता हो कि करेंगे या कर पाएंगे या नहीं कर पाऊंगे, मैं उसका जीता जागता उदाहरण हूं, मैंने एग्जाम दिया है और मैंने इसमें 55 स्कोर किए थे, तो एटलीस्ट आपको पता होना चाहिए कि कहां से फॉलो करना है, कहां से फॉलो नहीं करना है, ठीक है। अगर हम नॉन टेक की बात करें, यानी नॉन टेक में देखें क्या क्या चीज़ें हम लोग कवर कर सकते हैं और कितना कितना कवर कर सकते हैं। सबसे पहले आपको फोकस करना है इंग्लिश। इंग्लिश पे ध्यान रखें, एक आती है एमबी बुक आती है, एमबी बुक आप फॉलो कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो कोई नॉर्मल सा बुक जो IPS exams के लिए जो खास करके होती हैं उन बुक्स को आप फॉलो कर सकते हैं, या वहां तक भी नहीं आ सकते तो आप प्रीवियस ईयर्स के जितने क्वेश्चन हैं उन टॉपिक्स को नोट करिए, उसी पे बेस्ड आप केडी कैंपस की बुक है ना, रितु की जो बुक आती है, रितु मैम की, उस बुक के बेस पे आप कवर कर सकते हैं। हालांकि मैं यहाँ पे आपको आपके कंटेंट्स दूंगा कि कौन कौन से आपको करने हैं। इसमें मैं आपको करीब 150 कुछ वर्ड्स दूंगा जिनके एंटोनिम सिनोनिम आपको याद होने चाहिए, जिनका मीनिंग याद होना चाहिए, जिनके स्पेलिंग याद होने चाहिए। और आपको बता दूं वो 150 से 200 वर्ड ही केवल ऐसे हैं जो कि हर एग्जाम में हमको मिलते हैं, ठीक है। तो आपको सेलेक्टिव स्टडी करनी होगी। अगर हम मैथमेटिक्स की बात करें कि मैथ्स में जो एप्टीट्यूड सेक्शन है, ठीक है, एप्टी सेक्शन है, इसमें क्या क्या पढ़ाई करें, तो ध्यान रखें इसमें आपको बहुत चुनिंदा टॉपिक्स ही पढ़ने हैं जो कि अक्सर एग्जाम्स में आते रहते हैं। तो आप चाहे तो आप राकेश यादव की मैथमेटिक्स अगर लगा सकते हो, बहुत बढ़िया है, बहुत बड़ी चीज़ हो जाएगी वो तो। लेकिन अगर वैसे आप बेसिक तौर पे अगर आप RS Agarwal लगा लें, ठीक है, आप नॉर्मल पैरामाउंट की बुक लगा लें, है ना, बेसिक मैथ्स आपको लगाने आपको पता होने चाहिए। तो मैं वैसे प्रयास करूंगा उसको भी कवर करने के लिए, तो आप टेंशन उसमें भी मत लीजिए, बहुत बेसिक बेसिक क्वेश्चन आते हैं इसमें, ठीक है। प्रीवियस ईयर्स देखिए, जब तक आप पिछले सालों के सवाल नहीं लगाएंगे तो आपको ऐसे आइडिया लगेगा। आप लोग क्या कहते हैं कि सर मैंने टेक्स्ट बुक ले लिया है, आप सोचो टेक्स्ट बुक के पास में जो बुक है, जो उन्होंने क्वेश्चन पेपर बनाया हुआ है, उसका पैटर्न जरा मिला करके देखो प्रीवियस ईयर्स से, क्या वो मैच करता है। मैं नहीं कहूंगा मैच करता है कि नहीं करता है, आप सोचो, आप देखो एक बार, क्या आपको लगता है वहां से कोई क्वेश्चन इसमें मैच कर पा रहे हैं दो चार को छोड़ करके? अगर मैच कर रहे हैं तो आप लगाइए, अगर मैच नहीं कर रहे हैं तो आप क्यों उस पर टाइम और अपनी एनर्जी और पैसे जाया कर रहे हो।
सीधी सीधी बात करेंगे। और भी चैनल्स की अगर हम बात करें तो जाहिर सी बात है चैनल्स वाले बहुत मेहनत करते हैं, जैसे मैं मेहनत करने की कोशिश कर रहा हूँ, जाहिर सी बात सब मेहनत करते हैं और कोशिश करते हैं बेहतर से बेहतर कंटेंट देने की। लेकिन आपकी भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि उन कंटेंट्स की ऑथेंटिसिटी कैसे होगी, वो होगी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स से। तो उससे आप मिलाइए, मैच करिए और फिर सर को भी बताइए कि सर ये क्वेश्चन आते हैं, इसको कवर कराइए, ये सिलेबस आता है, इसको कवर कराइए, ठीक है। आपकी भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, उसके बारे में भी आप बात करेंगे। तो हम लोग प्रयास ये करेंगे कि डेली डेली के डेली हम लोग क्लासेस लेने की कोशिश करेंगे, डेली क्लास लेने की जरूरत कोशिश करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग क्लास लेंगे एक सुबह में 8 AM पे, जो कि होगी नॉन टेक से रिलेटेड, ठीक है। नॉन टेक से मैं कोशिश करने की बात कर रहा हूँ, आप लोग का सपोर्ट रहेगा तभी आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो नॉन टेक की क्लास हम लोग लेंगे शाम सुबह में 8 AM पे, और टेक्निकल सेक्शन की हम लोग क्लास लेने की कोशिश करेंगे 8 PM पे। इसमें टेक्निकल सेक्शन लेंगे। 8 से 9 हम लोग कोशिश करेंगे फिजिक्स पढ़ने की, ठीक है। 8 से 9 हम लोग कोशिश करेंगे फिजिक्स पढ़ने की, और 10 से 11 या हो सकता है 9:30 से 10:30 के बीच में हम लोग पढ़ेंगे मैथमेटिक्स। मैथमेटिक्स हम लोग पढ़ेंगे। उसके बाद में टेक्निकल की हम बात कर रहे हैं, नॉन टेक की सुबह में रहेगी, और आपको बता दें 1 घंटा भी उसके लिए पर्याप्त है। दूसरी बात, आप लोगों में से ज़्यादातर लोगों के मैसेज हमारे पास में आए हैं कि जीके के बारे में बताइए। हम आपको बता दें जीके के पीछे परेशान ना होइए। टोटल 10 मार्क्स का ये क्वेश्चन, 10 मार्क्स का ये आता है, ये सेक्शन होता है जिसमें करंट अफेयर्स भी रहते हैं। तो एटलीस्ट करंट अफेयर्स पढ़ लीजिए, 4-5 क्वेश्चन आपके लग जाएंगे। पॉलिटी का 1 या 2 क्वेश्चन आता है, वो आता है आर्टिकल रिलेटेड या फिर अध्यादेश जो जारी होते हैं 5 प्रकार के, उनके बारे में आता है, तो उनको आप पढ़ लीजिए, आर्टिकल्स देख लीजिए, 1 या 2 क्वेश्चन आपके लग जाएंगे, लग जाने दीजिए। और बाकी के 3 क्वेश्चन आप कितना भी पढ़ लीजिए और वो आपसे हो जाएगा, इसकी कोई गारंटी नहीं होती। तो जीके में आपको फोकस करना है 4 से 5 नंबर पे, और जो कि आपको करंट अफेयर्स दिलाएंगे। तो आप प्रीवियस 5 मंथ्स के आप करंट अफेयर्स पढ़िए। आप चाहें तो स्टडी IQ को फॉलो कर सकते हैं, उनके कंटेंट अच्छे हैं। मैं उसमें से कुछ चुनिंदा उनसे कंटेंट से लेकर के आपको सजेस्ट भी कर दूंगा कौन कौन से आप ज्वाइन करें उनके, मतलब उनके पहले बात कोर्स ले लें आप अगर ले सकें तो। बाकी कुछ रिसोर्सेज मैं आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा, ठीक है, उनसे बात करके प्रयास करूंगा, या वैसे हम लोग आपस में जुड़े भी रहते हैं, ये भी आपको बता दें, तो वहाँ पे बात करके मैं कोशिश करूंगा कुछ अगर आपको कंटेंट में दिला पाऊँ, कुछ रिसोर्सेज दिला पाऊँ दे दूंगा। और वैसे मेरे पास पड़े भी होंगे अभी इस समय भी, ठीक है, कुछ कंटेंट उनके नहीं, अपने कंटेंट्स कुछ पड़े होंगे, मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, वो उतना ही पढ़िए, बाकी छोड़ दीजिए, ठीक है, बाकी आपको छोड़ देना है। इसके बाद में आपको रीजनिंग की अगर बात करें, रीजनिंग भी 10 नंबर की आती है, और ये आपको बता दें कि रीजनिंग में 10 के 10 पक्के होते हैं, 10 के 10 पक्के होते हैं। तो प्रयास आपको करना है। एक आती है SSC spark, अगर आप लोग जानते होंगे SSC spark आती है, आप SSC spark लीजिए और 25 क्वेश्चन उसमें होते हैं, आधे घंटे में आपको अटेम्प्ट करने हैं, डेली एक सेट लगाना है, और कुल मिला के 15 मिनट का काम है, पर शुरुआत में आपको आधे घंटे लगेंगे, और आप पाएंगे कि आपके 10 में से 10 नंबर स्कोर होंगे रीजनिंग में से। मैथमेटिक्स की बात करें, जो एप्टीट्यूड सेक्शन है, उसमें आप कम से कम अगर स्कोर करेंगे तो 20 में से कम से कम 15 आप स्कोर करेंगे।
ओवरऑल नॉन टेक्निकल सेक्शन में आपको बता दें कि आपको नॉन टेक सेक्शन में मिनिमम 45 मार्क्स आपको कोशिश करने हैं कि स्कोर करने के, मिनिमम 45। अदरवाइज अगर आप इसको 50 तक लेके जाइए ज़्यादा बेटर है, ठीक है। और टेक्निकल सेक्शन की अगर बात करें, टेक्निकल सेक्शन में भी, यानी टेक्निकल सेक्शन में भी आपको बता दें, टेक्निकल सेक्शन में भी आपको 50 प्लस मार्क्स आपको स्कोर करने का टारगेट रखना है। और मैं बता दूं कि मैं पूरे दावे से कह सकता हूं कि अगर हमारे साथ आप 10 दिन बने रहेंगे, आप लेके आएंगे, क्योंकि मुझे पता है कहां से आते हैं क्वेश्चंस, ठीक है। और हमारे रिसोर्सेज भी अच्छे हैं, आप गाइड, आप ट्रस्ट तो आप कर ही रहे होंगे, है ना। 6th की क्या कंडीशंस थी और आज के डेट की क्या कंडीशंस है ना। तो आप ट्रस्ट तो कर ही रहे होंगे, तो एटलीस्ट थोड़ा सा और ट्रस्ट कर लीजिए। वैसे भी अगर आपका पहले से नहीं तैयार है तो कौन सा घाटा हो जाएगा आपका, है ना। जब आप पहले से नहीं पढ़े हो, घबरा रहे हो कि 10 दिन में कैसे तैयार होगा, तो 10 दिन में तैयार तो वैसे भी आपका नहीं होगा। तो एटलीस्ट मेरे गाइडेंस में हो जाओ, क्या पता आपका तैयार हो जाए, है ना। तो ज़रा सा आप फोकस करेंगे हमारे स्ट्रेटजीज को फॉलो करने के लिए और हमारे साथ में आप बने रहेंगे। सुबह हम लोग 8 से 9 के बीच में हम लोग पढ़ाई करेंगे, हो सकता है 8 से 10 भी हो जाए, जैसा आप लोग का फीडबैक रहेगा, जैसा आप लोग हमें पाएंगे, ठीक है। और बाकी दिन में आपको जितने भी मटेरियल्स हम आपको देके जाएंगे, सारे दिन आप मेहनत करेंगे और शाम में हमारे साथ टेक्निकल सेक्शन में बैठेंगे और टेक्निकल के सारे सवाल हमारे साथ लगाएंगे। 2-4 सवाल मैं करूंगा, कुछ आपको देके जाऊंगा, उसको आप लगाएंगे। नेक्स्ट डे आप हमसे पूछेंगे कि कितना आपको समझ में आया है, कितना कम समझ में नहीं आया है। आधे घंटे हम लोग उसका डिस्कशन करेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे। 10 दिन की बात है, अगर आपको लगता है आप नहीं निकाल पाएंगे तो हमारे साथ आइए, मैं दावा करता हूं कि आपका एग्जाम निकलेगा, ठीक है। आपको भरोसा करना चाहिए। लूज होने के लिए आपके पास में है क्या, लूज करने के लिए, आप खोने के लिए क्या है आपके पास? तो एटलीस्ट आप ट्राई करें, हमारा हमको फॉलो करने की कोशिश करें। और बस इतना ही कुल मिला जुला की बात थी। हाँ, अगर आप लोग को लग रहा हो कि ये पेड बैच होगा, कुछ कमाने का चक्कर है, तो ऐसा कोई कमाने वामाने के चक्कर नहीं है। दूसरी बात मैं बता दूं आपको, मैं सेवरल प्लेटफॉर्म्स पे एक्ट कर रहा हूं इस समय, ठीक है। और साथ साथ मैं आपको बता दूं कि सेवरल एग्जाम्स ऐसे हैं यूपी उत्तर प्रदेश के जो हमने क्वालिफाई किए हैं। गेट 2016 से 2020 तक लगातार अच्छे मार्क्स से हमने स्कोर किया है। अगर आपको ज़्यादा डिटेल चाहिए, ज़्यादा प्रूफ चाहिए, अब ग्रुप में तो हम प्रूफ बताते नहीं चलेंगे, तो एटलीस्ट आप चाहेंगे हमसे पर्सनली कंटैक्ट कर लें, आपको हम सारी चीज़ें दिखा सकते हैं। लेकिन ज़रूरत क्या है उसको जानने की, जानना चाहे जान सकते हैं। अलग अलग प्लेटफॉर्म पे हमारे पूरी डिटेल अपलोडेड है। अनअकैडमी जैसे प्लेटफॉर्म पे आपको पूरी प्रोफाइल मिल जाएगी, कौन कौन से एग्जाम कहाँ कहाँ से कैसे क्वालिफाई हुए हैं। वहाँ पे तो एटलीस्ट वेरीफाइड होता है डिटेल, तो वहाँ से आप ट्रस्ट गेन कर लीजिए कि हाँ सर ने सही बताया है, है ना। तो अगर आपका एग्जाम अगर क्वालिफाई हो जाता है मेरे बदौलत तो मैं वर्दी हूँ, है ना। और अगर आपका एग्जाम मैं नहीं निकाल पाता हूँ तो मेरे किसी भी टैलेंट का, किसी भी क्वालिफिकेशन का कोई महत्व भी नहीं है, ठीक है। तो मैं आपसे बस इतना सा रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, बस इतना सा रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि एटलीस्ट आप लोग फीडबैक अच्छा दीजिए, एटलीस्ट आप लोग फीडबैक अच्छा दीजिएगा। मतलब एक कुछ नहीं कर सकते तो एटलीस्ट सपोर्ट करिए, ठीक है। एटलीस्ट सपोर्ट करने की कोशिश करिए कि अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगता है कंटेंट तो आप सपोर्ट करने की कोशिश करेंगे। हम लोग नेक्स्ट डे, यानी कल की बात नहीं कर रहा हूं मैं, परसों की बात कर रहा हूं। कल मैं एक बार थोड़ा सा देख लूंगा अगर हमारे पास समय मिल जाए। दूसरी बात, अलग अलग प्लेटफॉर्म पे मैं पढ़ाता हूँ, जाहिर सी बात है वहाँ से मुझे कुछ थोड़ा सा ब्रेक लेने की कोशिश करनी पड़ेगी, मैं बात करूंगा। अगर वहाँ समय मैं निकाल पाऊंगा तो आप लोग के साथ में थोड़ा सा फुल टाइम हो जाऊंगा, है ना।
तो कैसा लगा आपको आज का वीडियो? और दूसरी बात ये भी बता दूं कि ये हमारा एक यूट्यूब चैनल, मैं लिंक आपको दे दूंगा। ये यूट्यूब चैनल है, मैंने अभी क्रिएट किया, मुझे कभी ज़रूरत नहीं पड़ी यूट्यूब चैनल की, ठीक है, अभी ज़रूरत पड़ रही है, ठीक है, तो अभी हमने क्रिएट किया है। मैं आपको एट the moment आपको रिकॉर्डिंग्स दे पाऊंगा, because क्योंकि ये नया चैनल है, इसमें कुछ गिने चुने 100-200 सब्सक्राइबर्स होंगे, वीडियो एक भी नहीं पड़ा हुआ है, ये पहला वीडियो होगा। तो एटलीस्ट आपको करना क्या है कि यहाँ आते ही सब्सक्राइब करिए। क्यों सब्सक्राइब करिए आप? क्योंकि जब 1K अगर सब्सक्राइबर पहुंच जाते हैं उसके बाद में ही हम लोग लाइव आ सकते हैं, है ना। आप भरोसा रखिए, कई चैनल्स पे आप नाम सर्च करिएगा हमारा, कई चैनल्स पे आपको मिलेगा ऐसे चैनल्स जिनमें आपको मिलियंस में सब्सक्राइबर्स मिलेंगे। तो ये डाउट मत करिए कि नया चैनल है पुराना चैनल है, चैनल से क्या होता है, कंटेंट से मतलब होता है। तो अगर 1000 सब्सक्राइबर एटलीस्ट हो जाएंगे तो हम लोग लाइव आ पाएंगे, ठीक है। तो फॉलो आप हमारे ग्रुप में ही आप लोग लगभग 6000 के आसपास हो, तो 6000 में से 1000 तो एटलीस्ट फॉलो कर ही सकते हो, सब्सक्राइब कर ही सकते हो चैनल को, है ना। तो आप लोग कोशिश करो सब्सक्राइब करने का। अगर नहीं सब्सक्राइब आप कर पाते हो या लोग नहीं करते हैं, आपको लगता है सब्सक्राइबर की संख्या अभी कम है, तो अपने फैमिलीज़ को अदर मोबाइल से अलग अलग आईडीज़ से आप प्रयास करो, कोशिश करो सब्सक्राइब करने की, है ना। सब्सक्राइब करेंगे 1000 जैसे पहुंच जाएगा, प्रयास करिए 1 से 2 दिन में 1000 पहुंच जाए। उससे क्या होगा कि हम लोग लाइव आ पाएंगे, तो लाइव हम आपके कमेंट्स देख रहे होंगे बगल में, है ना, और लाइव चीज़ें देख रहे होंगे, तो जाहिर सी बात है सपोर्ट ज़्यादा मिल जाएगा। दूसरी बात आपको बता दूं कि एक हमारे फ्रेंड हैं, ठीक है, he is very talented person, Himanshu Rai, ठीक है। तो मैं कोशिश करूंगा, मैं पूरा दावा तो नहीं कर सकता हूं, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि जीएस में काम भर की चीज़ें आपको गाइड कर देंगे, ठीक है। हो सकता है रीजनिंग और थोड़ा बहुत भी गाइड कर दें, लेकिन जीएस का सेक्शन वो बता देंगे, एकदम सटीक बताएंगे आपको। और आपको बता दें he is at the moment FCI manager. और दूसरी बात आपको बता दें, एट the moment वो अलग अलग चैनल्स पे पढ़ाते भी हैं शाम में। यूपीएससी में उन्होंने 3 बार इंटरव्यू फेस किया हुआ है। पीसीएस उन्होंने एक बार क्वालिफाई किया, उन्हें नहीं समझ में आया, अगली बार फिर से देंगे। तो ये मैं तारीफ उनकी कर रहा हूँ, जाहिर सी बात है। नेक्स्ट टाइम वो आएंगे आपसे अगर मुलाकात अगर मैं ला पाया उन्हें यहाँ पे, जाहिर सी बात अगर आप लोग का सपोर्ट रहेगा, है ना, लोगों की संख्या रहेगी तो जाहिर सी बात हम लोग आएंगे। तो प्रवचन आज ज़्यादा हो गया, बातें ज़्यादा हो गई, मैं बोर हो रहा हूँ तो आप लोग बोर हो ही जाएंगे, है ना। तो एटलीस्ट बस इतना सा आपको करना है, सही गाइडेंस, सही मटीरियल आपको फॉलो करना है। मैं आपको कोशिश करूंगा कि जाहिर सी बात है, मैं आपको कोशिश करूंगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर पाएँ एग्जाम में। तो पहले तो आप हम पे भरोसा करना सीखें। अगर आपको लगता है कि आप बिना हेल्प के एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हैं तो जाहिर सी बात है छोड़ दीजिए, यूट्यूब छोड़ दीजिए, अलग अलग चैनल्स छोड़ दीजिए, चुपचाप जितनी 2 किताबें हमने आपको बताई हैं टेक्निकल सेक्शन के लिए, एसके श्रीवास्तवा, और दूसरी बात हमने बता दी है कि गेट की मेडजी की गेट मैथमेटिक्स की एक बुक आती है, उसको ले लीजिए और चुपचाप लगाना शुरू कर दीजिए। दसों दिन लगातार लगाइए, किसी के चक्कर में पड़िए ही मत। लेकिन अगर आपको लगता है आप खुद से उतने सक्षम नहीं हैं, आप नहीं कर पाएंगे, तो और भी किसी के चक्कर में मत पड़िए, यहाँ आइए हमारे चक्कर में पड़िए, ठीक है। एटलीस्ट आपको कुछ मिल जाएगा। अदरवाइज अदर चैनल्स पे आप जाएंगे नॉन टेक में ही घुमाते रह जाएंगे। भाई मेरे नॉन टेक में आप खुद से 35 से 40 नंबर कर ले जाओगे, टेक्निकल सेक्शन क्या होगा। और आपको बता दें कि 90 प्लस मेरिट जाएगी इस बार, पिछली बार भी 88.5 है, I think 88.5 के आसपास पिछली बार गई थी, ठीक है।
तो बहुत कुछ और क्या बताएं आपको, आप लोग बहुत समझदार हैं, बस हार्टफुल मैसेजेस ना करें। अगर आपको बेटर लगे तो सपोर्ट करें, सब्सक्राइब कर ही लें एटलीस्ट चैनल को, है ना, ताकि हम लोग लाइव आपके पास आ सकें। मैं कोशिश करूंगा रिकॉर्डिंग वीडियो डालने के लिए, कल तो नहीं डालूंगा, परसों से मैं कोशिश करूंगा। जैसा आपका प्रतिक्रिया रहा, आज मैं देखूंगा कितने फॉलोअर्स हमारे चैनल पर बढ़ते हैं, सब्सक्राइबर बढ़ते हैं, उसके बाद में एटलीस्ट सपोर्ट करें यार। दूसरे लोग कहते रहते हैं फेक है फेक है, कहने दीजिए उन्हें, आप ट्रस्ट करिए, आपको एग्जाम निकालना है। तो <clears throat> हमें लगता है कि आज के लिए इतना काफ़ी रहेगा, है ना। तो आप लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट डे हमारे साथ में जुड़ेंगे और हम लोग step by step strategic way में कवर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, हमारे साथ बने रहिए। All the best, bye bye.